Hello what is up guys it's your boy Surya here बागर नार वीडियो इन Surya Vlogs तो आज जो है साइकल जो है मेरा Hero Electro F3i इसको लिया हुआ 8 months complete होने वाला है सो साइकल जो मैंने February के mid में लिया था तक्रिबन 15 February में आज जो है September महिना चल रहा थिक है तो 8 months का ये जो long term review है ये बेसिकली होने वाला है सो चलिए बिना time waste के video को सुरू करते है सो वीडियो को सुरू करने से पहले मेरे एक चुत्ता सा request है आप लोगों से कि इफ ये नीचे चैनल दें प्लिस कॉंसिडर सस्क्राइबिंग ये चैनल अगर ये अपके पास नहीं होगा तो आप cycle को on नहीं कर सकते हो इस RFID की को अपको इधर प्रेस करना पड़ेगा तब ही cycle जो है वो on होगा basically इसका electronic functions तेक है अभी मैं इसको off कर देता हूं ये cycle जो है basically आपका mileage जो है ये battery के पर डिपेंद करते है इसमें आपका 6.36H का बैटरी लगा हुआ है that company company जो है hero दाबा करता है कि इस electric cycle का जो range है वो 36 to 40 km के बीच में है लेकिन मुझे ये around 50 km PL के like बीच में दे रहा है 52 50 ठीक है मैं screenshot में आपको दिखा दूंगा Hero Electro App में तो अभी जो बात करते है इस cycle का जो overall experience है इन महीनों में तो मुझे ऐसा कुछ such problems देखने के लिए नहीं मिला है अभी तक इन 8 months में एक भी बार मुझे तायर बंसर नहीं हुआ है अभी तक एक भी पंचर जो है वो नहीं हुआ है लेकिन पीछे के तायर का अगर मैं ग्लिप की बात करूं तो थोड़ आसा खिश सुका है ज्यादा नहीं बस थोड़ साखिश है लेकिन सामने का तायर जो है वो अल्मॉस्स निव कॉंडिशन में है तो आपका इस cycle में अग हिसने वाला है आप लोग का मतलब तो cycle का लाइक अगर मैं बार में बार में बात करो तो अभी तक मुझे कोई भी प्रॉब्लेम नहीं तिखने के लिए मिला बस एक थोटा सा प्रॉब्लेम था बिल के उपर जो इसका मतलब बैक वाला डिश ब्रेक है उसको मुझे एक बार अग्जस करना पर था क्योंकि like after four five months back का जो दिश ब्रेक है वो थोरा समतलब रब हो रहा था तो उसको मुझे एकजस करना पढ़ गया और फ्रॉंका जो ब्रेक से उसको मुझे थोरा सा ताइब देना पर तो जो यह था तो वह बिसिक लिए अपको लाई एकजस खुद सही कर सकते हो खर में तो मैंने खुछ से कर लिया था बस वही था अभी तक कोई major issues ऐसा कुछ देखने के लिए नहीं मिला है अभी तक मुझे तो जैसे कि अब लोग देख सकते हैं मैंने साइकल पे थोड़ा सा अपग्रेज भी करके रखा है जो बिसेकली बैक लाइट है यह वाला लाइट भी मैंने एक्स्ट्रा करके पर्शेश किया है जो मुझे 1000 रूपीज का पर गया था फ्रों एमाजन एंड बैक लाइट जो है वह भी मुझे 700 रूपीज पर गया था था तो साइकल का जो कोस्त है सिर्फ साइकल का विडाट दा एक्स्ट्रीज इस 41,000 तो विट एक्स्ट्रीज मेरेको लाइक 47,000 के असपास पर गया था क्योंकि मैंने सेपरेटली जो है वो इसको खरीडना पड़ा फिर यह ज्यकारों से दाके शितकोबर क्रेडना पर जिसका प्राइस है लाइक 700 रूपीज काफी अच्छा सा कूशनी शितकोबर है अगर लाइक आप लॉंग डिस्तेंस है के लिंग करते हो तो मैं जरूर रिकॉमेंड करूंगा बहुत ही बढ़िया एक शितकोबर है इससे पहले मेरे पास द हो रासा जारा है जो लगबग 500 रूपय का असपास चला जाता है तो आप एक बार सोस लेना खरीने से पहले वही है बात बहुत ही कॉमफोर्टेबल सीतकोबर है इसका जो ओर्जिनल सीथ है नीचे मतलब वह जारा कॉमफोर्टेबल नहीं है तो उसके लिए आपको के मदगार्ट है तो जो मदगार्ट आप देख रहे हो अभी बैसिकली मदगार्ट है एमाजोन से मैंने पर्सेस किया था अल्मूस्ट लाइक 800 रूपीस लेकिन कोई भी काम का नहीं है थी कह ना तो अगर आप कोई भी मदगार्ट खरीड रहे हो तैन उस पर लाइक इस तर इस तो एचा है कnde आप दोसो टीन चुरुपे में आता है न तो मॉपर भी मैने मतलब अजल गर इसली हमें उसलियर रहे है क्योंकि भी मैंने उसली से fight to तो मुविंग ऑन तुदा सगेंड पर्ड शेफ्टी ये मैंने तीन थो लॉक पर्सिस किया था था तीन थो लॉक क्योंकि ऑविसली लाइफ फॉर्टि फिस्टी थाउजन का अब साइके चला रहे हो और कहीं पर्क कर तो सेफ्टी के लिए लॉक जरूरी है तो यह वाला जो है काफी हेवी जूती लॉक है यह वाला मैंने डेकारों से पर्सिस किया था इसका जो प्राइस है लगबग 700 रुपीज मुझे पर रहा था एंड सेपरेटली मैंने एक डिस लॉक जो है वह भी पर्सिस किया था बैक दिस में लगाने के लिए हाला कि यह लगाना थोड़ों है मतलब लेकिन अपका साइकल को सेफ रखता है काई भी मतलब आधा हनता नहीं तो बीच पचिस मिनित के लिए इसली पार्क कर सकते हो ठोड़ी होने के दर नहीं रहता ठीक है ना तो यह लोग मैंने पर्सिस किया था एक्स्ट्रा करके मतलब नया नया और एक लोग मैंने एक मिने दिखा रहता हूं यह वह लग है यह मैंने लाग बहुत पहले पर्सिस किया था जब मेरा वस वह पुराना सेकल था रोडियो ए 50 अहां रोडियो ए 50 था इल लोगलर का तो तब मैंने पर्सिस किया था यह जगरम 250 के असपास आता लेकिन जादा सेफ नहीं है यह मतल प्रसिस कर सकते हैं तो उसलिए मैं यह वाला इसमें यूज नहीं करता हूं हलाकि अगर मुझे जाना हूं सेटा को आदा हंते एक घंदर के लिए पार्क करना तो मैं तीनों लॉग का ही यूज़ करना हूं ठीक है न तो नोदेट क्योंकि स्वरों का कमी नहीं है जगे में अगर आपका cycle एक बाट शोरी हो गया तब मिलेगा भी नहीं ठीक है ना? वो point note कर लेना अगर आप लेकिशेड पर सेस कर रहे हो तो और यह वह भी नहीं आपको भी cycle process कर रहे हो तो यह point zero note करना अगर cycle by 2.77 सोरी हो जाता तो आपको मिलेगा भी नहीं तो आप दो तीन थू मतलब एक अच्छा क्वारिती का लॉक खरीद लेना जैसे कि मैंने खरीदा है है ठीक है सो चलिए थर्ट पर्ट पे मूफ करते है वीडियो का सो अगे बढ़ने से पहले मैं एक बार आपको रिमाइंड करेने चाहता हूं कि अगर आप लोग वीडियो अगर पसंद आता है न प्लीज लाइक करना मत भूले मतलब बहुत लोग लोग लाइक करना भूल जाते है ना तो उसलिए मैं जस्ट रिमाइंड दे रहा हूं ठीक ना बस वही है आपको तीन लेवेल्स आप पेरलेशिस मिल जाते हैं तो पेरलेशिस में मुझे अभी तक कोई शाच इशू देखने के लिए नहीं मिला है लेकिन फ्रॉटल मोद में एक फ्रॉटा सा इशू था जो मतलब कभी-कभी मतलब हथे में एक बार या ऐसा कुछ अगर आप लाइक साइखने को एंस तुरन्थ थ्रॉटल लएते हो तो मतलब रेस्पॉन्स इंस्टेंटल नहीं करता है इक सेकेंद बाद अब थी अध्यू फ्रॉटल लेते हो तब रेस्पॉन्स करता है यह कभी-कभी हो जाता है इस सेत्थ इस बात का मैंने दिलर को पू प्रॉब्लेम्स देखने के लिए नहीं मिला इसके बदर से अभी साइकल का स्पीद के बर में मैं बात करना हूं तो आपको हैं पर मिल जाता है तो अभी बात करते ही सेकल का मतलब कितना देती है अगर आप पेडरेलेसिस मेक्स पे रखते हो एंड गियर फोर नहीं तो फाइफ पे रखते हो ठीक है अन हाइवे कॉंडिशन्स आपको थर्टी तक चला जाता है थर्टी थर्टी वन के बीच में आपको रहेगा अन हाइवे कॉंडिशन्स ठीक है एंड अगर आप करते हो कि पेडरेसिस मेक्स पे रखते हो फिर आप पास नंबर ग्यार पे है थर्टी पे जा रहे है उसके बार आपने चे नंबर पे आपकर दिया ग्यार तो क्या होगा अपका जो स्पीड थर्टी का वह वेसिकली 32-33 तक भी पहुंच सकता है अगर अगर से नंबर गयर में उसी तरह से चलाते हो तो 35-40 तक पहुंच सकता है लेकिन उस स्पीड मे आपको थोरा सब मैनत खुद कभी करना पड़ेगा एंड उसी स्पीड में आप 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 नों क सब्सक्राइब तो अपने आप स्पीद जो है वो धिरे धिरे काम हो जाता है ठीक है ना सब्सक्राइब अगर बात करूं तो साइकल में आपको ऑन इलेक्ट्रिक पेडिलेसिस मोद में जो पेडिलेसिस थे इसका फ्रोटल मोद का बात में नहीं कर रहा हूं 28-30 स्पीद मिलता है एं अन ख्रोटल मोद मतलब स्कुती जैसे चल आते है इसको ऐसे करके तो अन ख्रोटल मोद आपको इस सेगेल में जो है 25-26 का स्पीद जो है आपको मिल जाएगा एं अगर श्लोप है मतलब आप है थो रसा जग आप हीव है तो वह स्पीड डिकरीश हो जाएगा ओविसले 24 नहीं तो 22 20 तक बच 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 लोगे तो दौन है तो तो फिर इंक्रीश हो जाता है वही था बैसिकली ओवराल रिव्यू आफ एथ मांच थिक्क है गाइस फोप यू गाइस लाइक लाइक आप लोग को वीडियो पसंद आया है तो मेक शूर यू लाइक वीडियो और सब्सक्राइब करना ना भूलिये